बच्चों, आज हम photosynthesis of higher plant का एक टॉपिक जो आपको सबसे टफ लगता है, डार्क रिएक्शन, उसे पढ़ेंगे। डार्क रिएक्शन को C3 cycle या Calvin cycle भी कहते हैं। बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते हो कि photosynthesis में लाइट रिएक्शन चल चुकी है, जिसमें सोलर एनर्जी का यूज करके हमने ए टी पी और N A D P H का फॉर्मेशन किया था। पर photosynthesis का मेन फंक्शन तो फॉर्मेशन ऑफ ग्लूकोज है या फिर सुक्रोज है, जो कि अभी तक नहीं हुआ। उसके लिए हमें डार्क रिएक्शन करानी होगी। डार्क रिएक्शन की डिस्कवरी सबसे पहले बेल्विन कैल्विन नामक साइंटिस्ट ने की थी, इसीलिए इसका नाम Calvin cycle है। पर इसे डार्क रिएक्शन क्यों कहते हैं? क्या ये अंधेरे में होती? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये रिएक्शन इसलिए इस रिएक्शन को डार्क रिएक्शन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें डायरेक्ट सोलर एनर्जी का यूज नहीं होता है। मतलब जैसा कि लाइट रिएक्शन में सोलर एनर्जी से ए टी पी और N A D P H का फॉर्मेशन होता है, पर इसमें ऐसा नहीं होता। इसमें लाइट रिएक्शन के बने हुए प्रोडक्ट का यूज़ हो करके ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है, इसलिए इसे डार्क रिएक्शन कहते हैं। ये ये डार्क रिएक्शन क्लोरोफिल के स्ट्रोमा में होती है। क्लोरोफिल के स्ट्रोमा में R U B P present होता है। डार्क रिएक्शन को करने के लिए थ्री इवेंट्स होते हैं, कार्बोक्सिलेशन, रिडक्शन और रीजनरेशन। इसे याद करने के लिए मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ। आप एक बात बताइए, जब आप किसी से लड़के आते हैं तो आप घर में क्या बताते हैं, किसी से क्या बताते हैं कि आज मैंने उसे बड़ा करारा जवाब दिया। तो करारा को हमें याद रखना है, सी से कार्बोक्सिलेशन, are से रिडक्शन और आर से रीजनरेशन। चलिए स्टार्ट करते हैं पढ़ना हम। R U B P five carbon का होता है और सी ओ टू एक कार्बन का होता है। तो ये पांच कार्बन और एक कार्बन मिलके सिक्स कार्बन का कंपाउंड बनना चाहिए ना, पर यहाँ पे सिक्स कार्बन का कंपाउंड ना बन के थ्री कार्बन का कंपाउंड बनता है, वो भी दो बनता है, जो कि है फास्फोग्लिसरेट। इस प्रक्रिया के लिए हमें एक एंजाइम की ज़रूरत भी पड़ती है, जिसे हम कहते हैं rubisco, ribulose bisphosphate carboxylase oxidase. ये बड़ा दल बदलू है। इससे सी ओ टू मिलती है तो ये कार्बोक्सिलेशन कर लेता है, ओ टू मिलती है तो ऑक्सीजनेशन कर लेता है। पर यहाँ पे सी ओ टू प्रेजेंट है तो ये का, उसका कार्बोक्सिलेशन करेगा। कार्बोक्सिलेशन मोस्ट इम्पॉर्टेंट या फिर मोस्ट क्रूशियल स्टेप है, मतलब ये सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप है। अब जो कार्बोक्सिलेशन के से हमें प्रोडक्ट मिला है फास्फोग्लिसरेट, इसका रिडक्शन होके ट्रायोज फॉस्फेट मिलता है, जो कि वो भी थ्री कार्बन का ही होता है। पर रिडक्शन प्रोसेस में तो हमारी एनर्जी खर्च होती है, किसी को रिड्यूस करने में एनर्जी खर्च होती है। ये एनर्जी कहाँ से आई? यही ये एनर्जी लाइट रिएक्शन से जो हमें प्रोडक्ट मिला था उससे ली गई है। यहाँ पे दो ए टी पी और दो N A D P H खर्च होते हैं।
अब ट्रायोज फॉस्फेट जो रिडक्शन से मिला है, इसके कुछ पार्ट से ग्लूकोज, कुछ कुछ मॉलिक्यूल से ग्लूकोज का फॉर्मेशन हो जाता है। ग्लूकोज का ट्रांसपोर्ट सुक्रोज के, के रूप में होता है और स्टोर वो स्टार्च के फॉर्म में होता है। अब कुछ बचे हुए ट्रायोज फॉस्फेट का रिजनरेशन हो जाता है और वो are you B P का फॉर्मेशन कर देते हैं। रिजनरेशन प्रोसेस में भी एक ए टी पी खर्च होकर एक ए डी पी बना देती है। जिस तरह हम देखते हैं कि एक सी ओ टू के फिक्सेशन से हमें दो ए टी पी यहाँ पे रिक्वायर्ड होती हैं, एक ए टी पी यहाँ पे, मतलब तीन ए टी पी और दो एन ए डी पी एच का यूज होता है। आ, मतलब हम कह सकते हैं कि एक सी ओ टू फिक्सेशन के लिए तीन ए टी पी और दो एन ए डी पी एच की रिक्वायरमेंट होती है। इस पूरे Dark reaction प्रोसेस में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि Dark reaction में primary acceptor C O two acceptor कौन है, तो क्या बोलेंगे आप, are you B P है। और अगर आपसे पूछता है कि फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट क्या है, थ्री फास्फोग्लिसरेट जो कि थ्री कार्बन का है, प्राइमरी स्टेबल प्रोडक्ट थ्री का थ्री कार्बन का, इसीलिए इसे C three cycle बोला जाता है। अब आपको ये सी ओ टू फिक्सेशन में कितनी ए टी पी और एन ए डी पी खर्च हुए, इसे याद करने की trick. For C six C O two fixation या वन ग्लूकोज फॉर्मेशन के लिए बारह एन ए डी पी एच और अठारह ए टी पी की रिक्वायरमेंट होती है। इसे याद करने की ट्रिक, इस साइकिल को किसने दिया था, कैल्विन ने दिया था ना। तो कैल्विन की मम्मी कैल्विन से पूछती हैं कैल्विन कौन आया, कैल्विन कौन आया, के से सी ओ टू, एन से N A D P H, A से ए टी पी। इन्हें हमें लिखना है ऑर्डर में one two three, one two order में लिख दिया। अब एक बात बताइए, कैल्विन में कितने अल्फ़ाबेट्स हैं, सिक्स अल्फ़ाबेट्स हैं ना। तो इन सिक्स से हम इन जो ऑर्डर लिख रखा है उनसे मल्टीप्लाई करेंगे। तो वन से मल्टीप्लाई किया सिक्स, टू से ट्वेल्व और थ्री से एटीन। तो six C O two fixation के लिए हमें twelve N A D P H और एटीन ए टी पी की रिक्वायरमेंट होती है। I hope बच्चों आपको ये समझ।